Hello guys, welcome to my channel. देखिए आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Digital electronics. इसके अलग अलग नाम, अ, नाम होते हैं हर एक सेमेस्टर में। किसी का Digital electronics होता है, किसी का, अ, switching theory and S T L D होता है, किसी का, किसी का लॉजिक डिज़ाइन नाम से होता है, डिजिटल लॉजिक डिज़ाइन। तो कंफ्यूज नहीं होना, किसी, अ, मैं लिख दे रहा हूँ एस टी एल डी होता, होता है, किसी का switching theory and logic design, किसी का लो-, डिजिटल सर्किट डिज़ाइन, इस टाइप से होता है। तो देखिए इसमें जो पहले इसमें हम कवर करने वाले हैं इसके बेसिक्स, अ, कुछ बेसिक्स की ज़रूरत पड़ती है। वैसे तो ये जो ये एनालॉग एंड डिजिटल सिग्नल है, ये किसका पार्ट है, सिग्नल एंड सिस्टम का, वहाँ पे इसकी काफ़ी डिटेल में दिया रहता है। अब देखिए एनालॉग एंड डिजिटल सिग्नल क्या होते हैं। एनालॉग सिग्नल, एनालॉग का मतलब होता है, एनालॉग सिग्नल जो होता है क्या होता है, एनी, मैं इसका डेफिनेशन लिखता हूँ। देखिए पहले मैं समझा देता हूँ क्या होता है एनालॉग सिग्नल। अगर कोई भी एक फिजिकल क्वांटिटी है, मान लो ये वोल्टेज को मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, वोल्टेज टाइम का ग्राफ। अगर कोई एक भी कोई ऐसी क्वांटिटी जो टाइम के साथ वेरी होती हो, देखिए यहाँ पर टी वन टाइम था, टी वन टाइम के बाद ये कुछ और था, टी टू टाइम के बाद कुछ और हो गया, तो टाइम के साथ क्या हो रहा है ये देखिए इस टाइम पे कुछ और वैल्यू है इसकी, इस टाइम पे यहाँ पे कुछ और वैल्यू है। तो ये इस ऐसी क्वांट, ऐसी क्वांटिटी जिसका, जिसकी वैल्यू टाइम के साथ क्या हो रही हो, चेंज हो रही हो, उसे क्या कहते हैं हम, analogue signal. Any physical quantity which changes, which varies with time. कोई भी ऐसी फिजिकल क्वांटिटी जो टाइम के साथ वेरी होती है उसे क्या कहते हैं हम, एनालॉग सिग्नल। डिजिटल सिग्नल क्या होगा, इस टाइप से ही। अब ऐसा सिग्नल जो केवल डिस्क्रीट वैल्यूज पे ही क्या करता हो, एग्जिट करता हो, उसकी वैल्यू कहाँ पर होनी चाहिए, वह डिस्क्रीट वैल्यू पे होनी चाहिए। तो ये क्या हो गया, मान लो ये वोल्टेज है, ये टाइम है, तो डिजिटल सिग्नल क्या हो जाएगा, डिजिटल सिग्नल, डिजिटल सिग्नल क्या होगा, any physical quantity, any physical quantity which having, which having discrete values, डिस्क्रीट वैल्यूज, ठीक है, डिस्क्रीट, अ, वैल्यूज होनी चाहिए उसकी। मतलब डिस्क्रीट का मतलब हो गया कुछ पॉइंट्स पे, मान लो ये 1 2 3 4 5 इस टाइप से उसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए, कुछ पॉइंट्स पे होनी चाहिए, ना कि हर जो यहाँ पे क्या था हर एक पॉइंट पे एग्जिट कर रही थी वैल्यू, इसमें क्या होता हर एक पॉइंट पे वैल्यू नहीं होती, ठीक है। जैसे 1 और 2 के बीच में कितने सारे नंबर्स होंगे उनके उस पर वैल्यू क्या है इसकी एग्जिट नहीं कर रही, ठीक है, 0 है। यहाँ पे क्या रहा हर एक पॉइंट पे एग्जिट कर रही है वैल्यू उसकी। Next, analogue and digital system. System, सबसे पहले क्या होता है, सिस्टम क्या होता है यहाँ पे देखते हैं हम। What is system? System is a system is a combination, combination of active and passive device, active and passive device design to perform specific task या फंक्शन। सिस्टम क्या होता है, एक्टिव और पैसिव डिवाइस का कॉम्बिनेशन होता है जिससे हम क्या करते हैं, स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करते हैं। अब सिस्टम जो होते हैं दो तरह के होते हैं। सिस्टम जो होते हैं हमारे दो तरह के होते हैं, एक एनालॉग सिस्टम होता है, एनालॉग सिस्टम होता है एक, दूसरा होता है हमारा क्या, डिजिटल सिस्टम। जो डिजिटल सिस्टम होता है वो क्या करता है, it processes only analogue signal. ये क्या करेगा, बस एनालॉग सिग्नल पे ही वर्क करेगा, ठीक है। एनालॉग सिस्टम क्या करता है, एनालॉग सिग्नल पे ये क्या करेगा, वर्क करेगा। डिजिटल सिस्टम क्या करेगा, और डिजिटल सिग्नल को प्रोसेस करेगा। It, it process only digital signal, digital signal को प्रोसेस करेगा। एनालॉग सिस्टम का, का एग्जाम्पल क्या होता है हमारा, इसमें किसका एग्जाम्पल दे सकते हैं हम, एम्पलीफायर का, ठीक है। और डिजिटल में क्या दे, दे सकते हैं, कैलकुलेटर का, ठीक है। इसका एग्जाम्पल होगा डी में कैलकुलेटर का जो हम यूज़ करते हैं वो क्या होता है, डिजिटल सिस्टम का होता है वो, ठीक है। उसमें सारा डिजिटल पे बेस्ड चलता है। ये हो गया एनालॉग और डिजिटल सिस्टम के बारे में। कुछ और पढ़ते हैं बेसिक। देखिए नेक्स्ट है हमारा क्या, एडवांटेज ऑफ डिजिटल सिस्टम। क्या एडवांटेज होंगे डिजिटल सिस्टम के, देखिए क्या क्या है इसके मैं एडवांटेज लिख रहा हूँ।
जो डिजिटल सिस्टम होते हैं इनको डिज़ाइन करना बहुत ईजी रहता है, ईजियर टू डिज़ाइन। ये कंपैरिजन किसके साथ चल रहा है हमारा, एनालॉग सिस्टम के साथ, ठीक है। एनालॉग सिस्टम के मुकाबले हम डिजिटल सिस्टम को ज़्यादा आसानी से डिज़ाइन कर सकते हैं। और क्या हो सकता है, इसमें डेटा स्टोरेज बहुत आसान है डिजिटल में, क्योंकि फ्लिप फ्लॉप होते हैं उनमें हम डेटा को कभी तक, जब तक हम स्टोर करके रखना चाहते हैं तब तक करके रख सकते हैं, ठीक है। Easy to store the data, data को हम क्या कर सकते हैं, लॉन्ग टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं। थर्ड, जैसे चिप होता है उसमें हमारे ये सॉन्ग्स होते हैं, सॉन्ग, वीडियो सॉन्ग्स, ये सब वगैरह हम क्या कर सकते हैं, एक लॉन्ग टाइम तक उन्हें स्टोर करके रख सकते हैं। जैसे मोबाइल फ़ोन में हम क्या करते हैं, अपने चिप को लगाते हैं, अगर हम चिप को यूज़ भी नहीं करें तब भी वो डेटा हमारे उसमें रहता है चिप में। अगर उसको मान लो दो साल बाद यूज़ करते हैं तो उसके बाद क्या हो जाता है, वो सॉन्ग्स हम उनको यूज़ कर पाते हैं। इसका मतलब डेटा को हम क्या कर सकते हैं, लॉन्ग टाइम तक स्टोर कर सकते हैं। थर्ड क्या, डिजिटल सिस्टम की एक्यूरेसी ज़्यादा अच्छी होती है उनसे एनालॉग के मुकाबले, तो दे आर मोर एक्यूरेट, ये, ये बोलेंगे digital system are more accurate, इनकी एक्यूरेसी क्या होती है, ज़्यादा होती है। और क्या होता है इसमें, जो एनालॉग सिग्नल होते हैं उन एनालॉग सिग्नल जो होते हैं वो काफ़ी अफेक्टेड होते हैं नॉइस से, ठीक है। अगर नॉइस भी एक तरह का सिग्नल ही है, अगर अगर ये नॉइस एक सिग्नल, एनालॉग सिग्नल जो हमारा एक्चुअल सिग्नल है वो उसमें आगे नॉइस मिल जाए तो क्या होता है, हमारा जो डेटा होता है वो क्या खो सकता है, ठीक है, ख़त्म हो सकता है। लेकिन डिजिटल जो सिस्टम होते हैं, डिजिटल सिग्न जो सिग्नल है वो नॉइस से क्या होता है, कम अफेक्टेड होता है। तो क्या लिखेंगे, digital circuits, digital circuits are less affected by noise. Noise से ये क्या होते हैं, लेस अफेक्टेड होते हैं। पांचवा और क्या हो सकते हैं, एक और लिख लो। हम क्या कर सकते हैं, एक चिप पे काफ़ी बड़ी डिजिटल सर्किटरी को ड्रॉ कर सकते हैं। मतलब देखिए एक चिप होती है उस पर thousand of thousand of circuits draw होते हैं। एक इतनी से, एक इतना सा एरिया होता है उसका चिप का, इसमें हम thousand of circuits digital circuit draw कर सकते हैं। क्या कर तो और क्या हो जाएगा, more digital circuitry can be drawn on ICs, ठीक है, इंटीग्रेटेड सर्किट्स। एक चिप पे हम thousand of thousand ten thousand तक सर्किट्स ड्रॉ कर सकते हैं। इतने से एरिया में हम थाउजेंड ऑफ सर्किट्स ड्रॉ कर सकते हैं, डिजिटल सर्किट्स। ये थे इसके एडवांटेज डिजिटल सिस्टम के। नेक्स्ट पढ़ते हैं, इस-, इसमें इसकी एक लिमिटेशन भी है। और लिमिटेशन क्या होती है, इन रियलिटी कोई डिजिटल सिग्नल नहीं होता हमारे पास। जो हमारा, अ, एटमॉस्फेयर है इसमें कोई ऐसा डिजिटल सिग्नल नहीं मिलता हमें। तो हमें जो मिलता है हमेशा सिग्नल जो अवेलेबल है हमारे पास एनालॉग सिग्नल, अ, अवेलेबल होता है। हम क्या करते हैं, अ, उस एनालॉग सिग्नल को पे-, को, अ, चेंज करते हैं डिजिटल में, उसके बाद हम उस पर वर्क करते हैं। तो हम क्या लिखेंगे, no real digital signal available in nature. कोई डिजिटल सिग्नल नहीं होता है रियलिटी में, ठीक है। हम क्या करते हैं, हमारे पास एन-, जो एनालॉग सिग्नल होते हैं हर, हर जगह ही, हम क्या करेंगे, इस सिग्नल को स्पेशल डिवाइस जिसे हम कहते हैं ADC, analogue to digital converter से क्या करता है, ये क्या करता है, एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में चेंज करता है। जब हमें डिजिटल सिग्नल मिल जाता है तो क्या करते हैं हम, उस पर फर्दर प्रोसेसिंग करते हैं। तो रियलिटी में क्या होता है, कोई डिजिटल सिग्नल नहीं होता। हम क्या करते हैं, एनालॉग सिग्नल को डिजिटल बनाते हैं, उसके बाद उस पर नेक्स्ट वर्क करना शुरू करते हैं। आगे देखिए और क्या होगा, positive logic and negative logic. हम क्या करते हैं, हम जो सर्किट होता है उसको को वोल्टेज देते हैं, है ना, प्लस फाइव वोल्ट या जीरो वोल्ट। तो इसमें क्या होता है, पॉजिटिव लॉजिक के लिए लिखता हूँ मैं पहले। पॉजिटिव लॉजिक में क्या होता है, जो अगर हम पॉजिटिव लॉजिक यूज़ कर रहे हैं तो जो दोनों वोल्टेज में से बड़ा होगा वो हमारे उस किसको रिप्रेजेंट करेगा, लॉजिक हाई को। लॉजिक हाई कहो या लॉजिक वो कहो, logic high, logic low, on off, ठीक है, कुछ भी कह सकते हैं। तो यहाँ लिखेंगे वोल्टेज लेवल, वोल्टेज लेवल और यहाँ पे बाइनरी डिजिट। अगर हम प्लस फाइव वोल्ट दे रहे हैं किसी को तो हम बोलेंगे इसको हाई, ठीक है, वन, वन रिप्रेजेंट करता है, वन, इसको, इसको लॉजिक हाई कहते हैं, ठीक है, वन को। अगर हम जीरो वोल्ट यूज कर रहे हैं वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, लॉजिक लो को, ठीक है। वन का मतलब होता है हाई और जीरो का मतलब क्या होता है, लो, ठीक है। अगर नेगेटिव, अ, लॉजिक यूज कर रहे हैं हम, नेगेटिव मतलब नेगेटिव लॉजिक का मतलब नेगेटिव वोल्टेज दे रहे हैं, तब क्या होगा, वोल्टेज लेवल और ये बाइनरी डिजिट। अगर यहाँ पे मैं माइनस फाइव वोल्ट देता हूँ अपने सर्किट को, तो उसको अगर मैं लॉजिकली कोई एक्सप्रेशन बना रहा हूँ तो मैं माइनस फाइव वोल्ट को क्या कहूँगा, इनपुट, ये माइनस फाइव वोल्ट मेरा इनपुट है, ठीक है, ये क्या इनपुट है मेरे, तो मैं माइनस फाइव वोल्ट दे रहा हूँ तो मैं उसको क्या बोलूँगा, लॉजिक हाई, ठीक है। अगर जीरो वोल्ट देता हूँ मैं उस सर्किट को, जीरो वोल्ट का मतलब ग्राउंड करता हूँ तो उसका मतलब जीरो दे रहा, उसको मैं क्या दे रहा हूँ, बाइनरी डिजिट, यानी लो, लो उसको बोलूँगा मैं, ठीक है। Digital electronics में हम क्या करते हैं, जो प्लस फाइव वोल्ट होता है उसको रिप्रेजेंट करते हैं वन से, ठीक है। जीरो वोल्ट कहने का मतलब है जो अगर मैं ट्वेल्व वोल्ट यूज़ कर रहा था, ठीक है, अगर मैं यूज़ कर रहा था ट्वेल्व वोल्ट और जीरो वोल्ट, तो ट्वेल्व वोल्ट को कितना कहता है मैं, लॉजिक हाई। कहने का मतलब है अगर पॉजिटिव लॉजिक है, पॉजिटिव लॉजिक का मतलब प्लस वोल्टेज दे रहे हैं हम, प्लस इनपुट दे रहे हैं, तो उनमें से जो बड़ा होगा, बड़े वाले को लॉजिक हाई कहेंगे यानी वन कहेंगे, जो कम होगा उसको क्या कहेंगे, लॉजिक जीरो कहेंगे। अगर नेगेटिव लॉजिक है यानी नेगेटिव वोल्टेज दे रहे हैं अपने, अपने हम उसको सर्किट को, तो जो, जो उनमें से कम होगा, ठीक है, नेगेटिव वालों में जो कम होगा वो रिप्रेजेंट करेगा लॉजिक हाई को, और जो बड़ा होगा वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, लॉजिक जीरो को। पॉजिटिव लॉजिक में क्या, जो बड़ा होगा पॉजिटिव लॉजिक वन को रिप्रेजेंट करेगा और जो कम होगा वो जीरो को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और कुछ और इस टाइप से ही करते जाएंगे। Okay, thank you.